हैदरबाद में ग्यांगरेप और हत्या के आरोपियों को फासी देने की मांग की जा रही है बिकानेर में भी डूंगर कॉलेज के चात्रों ने हाईवे जाम करके अपना प्रदर्शन किया और आरोपियों को फासी के सजा देने की मांग की चात्र नेता रोहित बाना ने बताया कि सरकार महिलाओं की सुरक्षा के लिए बड़े बड़े दावे करती है लेकिन एक भी दावे पर सरकार खरी नहीं उतर पा रही है तीन साल की बत्षी बारा साल की पच्षी के साथ में सब्सक्राइब हो रहा है ऽे बेटियां का सुरक्षीत नहीं वार्लक की सुरक्षीत नहीं और अब हम आर-फार की लड़ाई लडएंगे बेनों की सुरक्षा के लिए हमें चाहे कुछ बी ओ हमें सब मंजूर है हम हीट बजा देंगे अज तक यह वह ने सरकारों बड़ी-बड़ी सरकारों को इलाके छोड़ती है अब हम भी हमें भी यह काम हमें अंत में सब्सक्राइब पर मजबूरन उतरना पड़ता है हमें कोई कुछी नहीं होती है शड़कों पर उतरने के लिए आज हमारी जो देश की बेहन बेटिया है वह मारी सुख्षित नहीं है तो आप क्यों बड़े-बड़े वादे करते हो मैं जो बड़ी-बड़ी सरकार हैं उनसे कहना जाता हूं क बिका नेर के अंदर आज जो शुरुआत हुई है कल हम जिला क्लेक्टर के उपर सबसे बड़ा युवा पड़ाव डालेगा और उसके अंदर संभाग के सभी महाविदा लेके युवा जनपरतिनीदी और जितने भी युवा हैं वो सारे